मी सपीश मनवर वार्जुगर माजी जुल्ला बर्षिदाखेश चंद्रपुट असमिता पार्मोस या किकानी में आज नकपूर मंसर दवड या किकानी भेग दया लालो इथे दवड पास लिम्बू, सिताफळ, त्या सोबत संत्रा आनी शेवगय चाशेंगा बाम्बू, उसाद से बगिचा, त्या सोबत धान, ये सर्व फार्मिंग या किकानी में बगितली अर्गनिक शेती कशी कराईची आनी अर्गनिक शेती तुन कमी पईशा शेती कशी कराईची है या किकानी शेकाला मेडाला जी शेती 20 योगा ची होती तीला और्गनिक शेती चा अर्गनिक खतत तयार केली गाई चा शेना पसु नानी गाई चा गोमित्रा पसु नानी तचा मदे ताही इंगरेवन्ट टकुन एक अतिशे सुन्दर अस फार्मिंग याठीकान आमाल पाहल मिलाला याठीकानी दोन वर्षाह गोतर आलो होतो त्यावल ची परिस्तिती आणी दोन वर्षात अर्गनिक शेती केला नंतर ची परिस्तिती पहता अर्गनिक शेती किती करायला परवडते है अमाला याठीकानी शिकाला मिलाला अतीशे सुंदर असा प्रोजेक्ट और अतीशे सुंदर असा फार्मिंग आमी आ ठीकानी बगितला और शेतकर अनी शेती कशी कर आवी ते शिकने सरकाएं शेतकर इलोक, यूरिया, डियेपी और नुवाकरान सारक्या उश्यद्या मारून आपली शेती करतात, त्याम बदे अनेक पईशे खर्च होतात, और शेती ची पोत्पन कमी होते, परन्तु या ठीकानी कत्रया पसुन, कुंत्या कत्रया पसुन नाइट्रोजन मिड़ता, और जढ़ा पसुन नाइट्रोजन मिड़ता, खे सुद्धा या ठीकानी शिकाल मिड़ाल, और शेती लाव अपियोगी चा तीन वस्तवाय देक तो मलकाला फायदा भावा, जनावरा ला फायदा भावा, जमिनी ला फायदा भावा, अशित जढ़ा या ठीकानी ठेवाईची, अशा प्रकार्टी या ठीकाने अमाला शिकाला मेडाला आनि अतीशे उत्तम असा शेतकरनी या ठीकानी शिक्षन जावासा मला वट्टे आनि शेती एक आपन बगितला तर 99 टक्ते शेती है यूरिया डियेप आनि आपले आउशेदाचा भरशवर करता द। अशा प्रकार्टी या ठीकानी शेती है या अर्गनिक शेती तायरोला आनि अतीशे उत्तम असा तलब हाया लगितल आनि अपली जम्यरी ची पोध्पन सांगिल रहें दन्यवाद